अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आप भी वन प्लस के इस अपकमिंग डिवाइस को लेकर काफी एक्साइटेड होंगे आप ये वन प्लस ऑवेटिंग अफोडिबल मिड रेंज स्मार्टफोन वन प्लस जी को लेकर इंडिया में काफी जबरदस थाइप बना हुआ है उपर से वन प्लस भी इस डिवाइस को टीज पे टीज किया जा रहा है इवन इस डिवाइस के नेम तक को लिएकर लोगों में काफी curiosity बनी हुई है ये डिवाइस 1 प्लस Z होगा, 1 प्लस Node होगा या फिर 1 प्लस Light Z Really don't know और वैसे भी नेम को लिएकर कोई भी फरक नहीं पड़ता है क्योंकि actual में इस डिवाइस के hype के पीछे जो reason है वो ये है कि एक तुई डिवाइस 1 प्लस की branding के साथ में आता है उपर से एक affordable डिवाइस है जो 25,000 से कम के price बजट पर आपको काफी powerful specs ओफर करता है So 1 प्लस Z या 1 प्लस Node जो भी आप बोलना चाहूँ इस डिवाइस को लिकर एक और interesting सा update निकल कर आया है कि ये डिवाइस एक single punch-hole display नहीं बलकि एक dual punch-hole display के साथ आएगा That means dual selfie camera जहां 32 प्लस 8 megapixel का camera setup देखने को मिलेगा ठीक वैसा ही जैसा आपको Realme X3 Super Zoom Edition में देखने को मिला था पर इंट्रेस्टिंग बात ये है कि ये display एक Super AMOLED पैनल होगा जहां आपको 90 Hz का refresh rate देखने को मिलेगा इसके अलबा बाकी features almost same ही होंगे जो हम already OnePlus G से जुड़े काफी वीडियो में cover कर चूगे Like rear camera along with quad camera setup, Qualcomm Snapdragon 765G वाला 5G chipset, 4300 mAh की बैटरी साथ में 30W की wrap charging ये सारे features आपको देखने को मिलेंगे सिर 25,000 से कम के price segment पर And this is only the reason जिसकी वज़े से इंडिया में इस device का बड़ी basic receipt किया जा रहा है Guys एक और interesting चीज के OnePlus ने इस device के name को लेकर Amazon पर एक survey भी डाला था जहां I am sure maximum लोगों ने OnePlus G को वोट किया होगा क्योंकि ये name सुनने में काफी interesting sound करता है अब बात आती इस device के launch date की तो guys देखो expected launch date 10th of July को माना जा रहा था जिसको OnePlus में भी तक official confirm नहीं गिया But 30 June को OnePlus इस device को लेकर एक बहुत ही बड़ा announcement करने वाले So I guess OnePlus यहां पर इस device के name या फिर launch date को reveal कर सकते है बाकि official teaser में 3rd of July को काफी point out किया गया है तो हो सकता है यह device 3rd of July को भी देखने को मिल जाए Let's see what the hell plan for this upcoming device यह device Amazon exclusive होगा और especially first global launch इंडिया में किया जाएगा जोकि काफी interesting है उसके बाद European और North market के लिए available होगा बाकि guys एक चीज लिख कर ले लो अगर यह device 25,000 से कम के price segment पर आता है So this will be one of the best device for 2020 So I am too excited क्या आप भी इस device को लेकर excited है बताना नीचे comment section में बाकि वीडियो करे पसंद आया थे वीडियो को लाइक कर देना बाकि OnePlus Z से जुड़े further updates के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना मत बोलना में इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत देनने बाद मैं मिलता हूँ आपसे अपने नेक्स वीडियो में